Hi everyone, my name is Deepak Gupta. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं delete Method के बारे में एंड subSequence Method के बारे में। ये दोनों Method StringBuffer class का है, राइट। और भी methods हमने कवर किया है प्रीवियस वीडियो में, अगर जहां आपका छूट गया था प्रीवियस वीडियो देख लो एक बार, very very important for the interview purpose, right. चलिए हम बात करते हैं delete Method के बारे में। देखो delete Method यूज करते हैं हम लोग कैरेक्टर, सिंगल कैरेक्टर को भी delete करने के लिए। जो StringBuffer ऑब्जेक्ट के अंदर हम लोग आ, एक String पास करेंगे, उस String में से आप सिंगल कैरेक्टर को भी delete कर सकते हो या सेट ऑफ कैरेक्टर्स को भी delete कर सकते हो, ठीक है ना, यूजिंग delete Method. चलिए हम बात करते हैं, मैंने डेफिनेशन लिखा है यहाँ पे, this method is use to remove a sequence of characters from, from the StringBuffer object. Clear है पॉइंट, डन। अब देखो यहाँ पे मैंने एक और लाइन लिखा है, delete Method has two overloaded forms, first one is delete Method, और यहाँ पे मैंने बताया कि starting index and end index. मैंने जैसे बताया आपको कि सेट ऑफ कैरेक्टर्स रिमूव करना है StringBuffer ऑब्जेक्ट से, तो आपको यूज करना है यहाँ पे स्टार्टिंग इंडेक्स देना है delete Method के अंदर and then end index. Clear है पॉइंट, डन। देखो मैंने यहाँ पे डेफिनेशन भी लिखा है इसका, this method removes the characters in a substring of the StringBuffer object. Substring क्या होता है, एक पार्ट होता है String का, ठीक है ना। The substring begins at the specified start index and extends to the character at, at index end minus one. Clear है पॉइंट। चलिए अब सिंगल कैरेक्टर को आपको रिमूव करना है या delete करना है तो उसके लिए क्या करोगे, delete char at method use करोगे। तो इंडेक्स नंबर बताओगे और उसका वो क्या करेगा, जो StringBuffer ऑब्जेक्ट के अंदर आपका, अ, String है उसको उस String में से सिंगल कैरेक्टर को वो रिमूव कर देगा। क्लियर है पॉइंट। चलिए तो प्रैक्टिकल समझते हैं इसको। मैं एक फाइल बना लेता हूँ, यहाँ पे मैंने बनाया है S T R twenty dot Java, आप भी बना लेना, कुछ भी दे सकते हो फाइल का नेम। देन मैं क्लास क्रिएट कर लेता हूँ, क्लास का नेम दे दिया माई String StringBuffer, ठीक है। क्लास का नेम भी कुछ भी दे सकते हो आप, ठीक है। मैं StringBuffer, अ, क्लास का Method कवर कर रहा हूँ, methods, तो मैं इसलिए मैं इस, माई StringBuffer class name दे दिया, ठीक है। तो आप कुछ भी नेम दे सकते हो, ऐसा नहीं कि जो मैं नेम दे रहा हूँ वही आप दो, ऐसा कुछ कंपलसरी नहीं है, ठीक है। तो मैं StringBuffer का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ, रेफरेंस वेरिएबल एस बी दे दिया, एस बी के जगह ए बी सी डी कुछ भी ले सकते हो आप। Then StringBuffer object create कर लिया और इसके अंदर हम String पास कर देते हैं Deepak Gupta, ठीक है। क्लियर है पॉइंट। अब मुझे क्या करना है भाई, तो मुझे सपोज करो पी को delete मारना है, सिंगल को delete मारना है। अभी ये जो StringBuffer ऑब्जेक्ट के अंदर हमने String पास किया है, इसके अंदर पी जो है आपका कैरेक्टर, इसको रिमूव करना है ना। तो चलिए इसके लिए हम यूज कर लेंगे delete char at method और यहाँ पे इंडेक्स नंबर हम काउंट कर लेते हैं, ज़ीरो से स्टार्ट होगा, ज़ीरो वन टू थ्री, तो थ्री पास कर देते हैं, ठीक है। तो थ्री में आपका delete होना चाहिए क्या, पी, जो StringBuffer ऑब्जेक्ट के अंदर String है उनमें से पी delete हो जाना चाहिए। चलिए देखते हैं प्रिंट करके एक बार, देन मैं यहाँ पे एस बी को प्रिंट कर देता हूँ। चलिए ठीक है, अब मैं कंपाइलर ओपन कर लेता हूँ, सी एम डी, ठीक है। मेरा जो फोल्डर है डेस्कटॉप पे है, तो सी डी डेस्कटॉप पे चले जाते हैं फर्स्ट, डेस्कटॉप, देन डेस्कटॉप पे भी Java नाम का फोल्डर है, तो फिर से लिखना है Java C, then Java C, Java C नहीं लिखना है, सी डी Java। अब Java C then S T R twenty मेरा फाइल का नेम है डॉट Java, ठीक है। चलिए हम इसको कंपाइल कर लेते हैं। Compiles fine, no error. The Java और क्लास का नेम, क्लास का नेम है मेरा माई StringBuffer, ठीक है। चलिए तो देखो यहाँ पे आप देख रहे हो इस String के अंदर मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। देखो यहाँ पे पी जो है आपका इस String के अंदर नहीं है, गायब है, ठीक है ना। तो ये जो StringBuffer ऑब्जेक्ट के अंदर था String, और यहाँ पे चेक करो आउटपुट आप देखो यहाँ पे पी आपका delete हो चुका है। क्लियर है पॉइंट? तो सिंगल कैरेक्टर आप भी delete कर सकते हो StringBuffer ऑब्जेक्ट से, ठीक है। StringBuffer ऑब्जेक्ट के अंदर जो String पास किया है उनमें से आप सिंगल भी कैरेक्टर को रिमूव कर सकते हो। क्लियर है पॉइंट? चलिए मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर दिया। ये है एग्जाम्पल फर्स्ट, एग्जाम्पल फर्स्ट, ठीक है। एग्जाम्पल सेकंड देखते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल सेकंड, अब मुझे बिटवीन करना है delete. सपोज करो जो ये आपका String है, StringBuffer ऑब्जेक्ट के अंदर, इनमें मुझे delete करना है थ्री से लेके एट तक, ठीक है, थ्री से लेके एट तक, तो ये delete हो जाएगा थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, ठीक है, सेवन मतलब यहाँ तक delete होगा, लेंथ माइनस वन हो जाएगा, तो यू delete नहीं होगा। चलिए एक बार हम देख लेते हैं, तो मैं इसको फिर से प्रिंट करा देता हूँ, तो क्या delete होता है भाई हम चेक भी कर लेते हैं। कंपाइल्स, कंपाइल्स नॉट फाइन, क्या आया एरर? अच्छा अच्छा, इसको एक काम करो आप, एरर क्या आ रहा है एक सेकंड देखने दो। S B dot delete string buffer can not apply to the given type. अच्छा, तो हमने यहाँ पे चेंज नहीं किया, ठीक है, तो आप Method तो चेंज करो। चलो अब देखते हैं, कंपाइल करते हैं फिर से, कंपाइल्स फाइन, ठीक है। नाउ अब मैं इसको रन करता हूँ। चलिए देखते हैं, मैं इस String को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, तो देखते हैं क्या क्या delete किया। पी ए के एंड देन ये स्पेस एंड देन आपका जी delete किया। यहाँ तक तो हम बताए थे आपको, ये चीजें आपका delete कर देगा। डी डबल ई जी तक आ, बचेगा क्या, D double E U P T A, U P T A, बिल्कुल सही आ रहा है। तो आप StringBuffer ऑब्जेक्ट के अंदर जो भी String पास किया है, अगर जब नंबर ऑफ एक से ज्यादा कैरेक्टर्स को delete करना है तो आपको स्टार्टिंग इंडेक्स बताना है, देन एंड इंडेक्स। क्लियर है पॉइंट? चलिए मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। एंड इंडेक्स में मैंने यहाँ एट लिखा है तो वन प्लस कर देना, तभी यहाँ तक delete करेगा, ठीक है ना, तो याद रखिएगा, ठीक है। चलिए डन। अब बात करते हैं next one is subsequence method. ये क्या करता है भाई, जो StringBuffer ऑब्जेक्ट के अंदर String हमने पास किया ना, उस String के एक पार्ट को रिटर्न करता है। तो स्टार्टिंग इंडेक्स, एंड इंडेक्स उसमें भी बताना पड़ेगा आपको कि यहाँ से यहाँ तक आपको रिटर्न करवाना है, ठीक है। क्लियर है पॉइंट? चलिए डेफिनेशन बात करते हैं। This method returns a subsequence based on the given start and end indexes. Clear है? The subsequence method returns a char sequence that represents a part of the original StringBuffer. Clear है point? Note, char sequence is an interface implemented by both string and StringBuffer. Clear है point? अब मैंने इस, यहाँ पे सिंटेक्स लिखा है public char sequence and then आपको यहाँ पे लिखना है subsequence, start index and then end index. Clear है पॉइंट? चलिए प्रैक्टिकल बात करते हैं। तो मैं इसी में यहाँ पे लिख देता हूँ, इसको हटा दिया मैंने यहाँ से, और इसी के अंदर S B dot subsequence, ठीक है। एंड देन मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग वही बता देता हूँ थ्री से लेके एट तक, ठीक है। तो देखते हैं क्या रिटर्न करता है। इसके बीच की जो String होगा उसको रिटर्न करेगा। जो StringBuffer ऑब्जेक्ट के अंदर हमने String पास किया है ना, तो हमने इंडेक्स नंबर दिया थ्री से, तो थ्री मतलब ये यहाँ से लेके यहाँ तक आपका रिटर्न करना चाहिए। क्लियर है ना? चलिए देखते हैं। कंपाइल्स फाइन। देखो आपका इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। देखो रिटर्न किया है। क्लियर है पॉइंट? आई होप डन, ठीक है। तो ये StringBuffer ऑब्जेक्ट के अंदर जो भी String आपने पास किया उनमें से कि, आप किसी एक पार्ट को, String के एक पार्ट को रिटर्न करवाना चाहते हैं तो उसके लिए subSequence Method यूज होता है, ठीक है ना। स्टार्टिंग इंडेक्स बताना है और देन एंड इंडेक्स, उसके बीच की कैरेक्टर्स को रिटर्न कर देगा। क्लियर है पॉइंट? आई होप क्लियर है। तो आज हमने डिस्कस किया subsequence method and then delete method के बारे में, ठीक है। ये बहुत बार इंटरव्यू में पूछा गया है, ठीक है। Very very important for the interview purpose. Clear है पॉइंट? इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो। प्रैक्टिकल करोगे तभी लॉजिक क्लियर होएगा, ठीक है ना। प्रैक्टिकल करो एंड लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो यार, इतना तो बनता है, ठीक है। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.